दोस्तों stock market के लिए बड़ी अपडेट आ रही है, क्योंकि आपको पता है सैटरडे संडे दो दिन का हॉलिडे एक बहुत ही बहुत ही ज़्यादा देखिएगा बड़ा एक टाइम फ्रेम होता है जिसके बाद मार्केट खुलता है। और जिस तरीके से Israel ना मानने का देखेगा पूरी तरीके से ठाने बैठा है, और जिस तरीके से उसने मल्टीपल रिस्पॉन्सेज दिए हैं यूके को, वेस्टर्न नेशंस को, अमेरिका को, उससे ये लग रहा है कि उस वो अपने इतिहास को फिर से दोहरा सकता है। अब ये कैसी चीज़ें हैं ये आपको समझनी पड़ेंगी, क्योंकि आपको पता है ईरान ने जो करना था उन्होंने कर दिया, पर आपको ये भी पता है कि इतना तो ईरान को करना ही पड़ता अगर उसको अपनी रिस्पेक्ट को बचाना था, गल्फ कंट्रीज़ में अपनी रिस्पेक्ट को बचाना था, क्योंकि आपको भी पता है कि अगर ईरान कोई भी देखेगा रिस्पॉन्स ना करता तो वो यही बात हो जाती कि बस बोलते हैं करते कुछ नहीं है। लेकिन अब ये माना जा रहा है, देखिएगा यूएस ने भी बैक कर दिया, यूके ने भी बैक कर दिया, वेस्टर्न नेशन भी कह रहे हैं कि Israel कोई भी रिस्पॉन्स ना करे, हम क्या करेंगे उन पे मोस्ट ऑफ द सैंक्शंस लगा देंगे ईरान पे। लेकिन यहाँ पे आपको पता है कि सब कुछ डिपेंड है Israel पे, और Israel क्या कह रहा है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो पहले तो आप देख सकते हैं ये जो Israel ईरान वॉर है उसमें Israel पूरी तरीके से डिसाइड कर रहा है हाउ एंड when, कैसे और कब अटैक करना है, रिस्पॉन्स करना है। उनका मानना ये है कि हमारे देश, हमारे सिटीजन्स, हमारे देखिएगा जो डिफेंस है, डिफेंस सिस्टम है, हमारे सोल्जर्स, ये पचा नहीं पा रहे हैं कि किसी भी पर्टिकुलर कंट्री ने उन पे 300 ड्रोन दागे और हम शांति से बैठ के उस मुद्दे को समझें। तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि Israel ने एक टाइम पर सेवन नेशन से भी एक साथ लड़ाई करी है। Israel आपको लगता होगा कि बहुत छोटा सा देश है, बट टेक्निकल एडवांसमेंट में, देशभक्ति में इस देश का कोई मुकाबला नहीं है, और इससे हमें सीखना भी चाहिए। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे लाइव अपडेट आ रही है, strike Israel with missile, Lebanon Hezbollah strike Israel with missile drones, 14 soldiers injured, यानी कि 14 जवान और इंजर्ड हो चुके हैं। अब आपको पता है पीएम साहब हमारे जो जाने जाते हैं नेतन्याहू जी, बेंजामिन जी, तो अगर आप देखेंगे वो पूरी तरीके से जाने जाते हैं रिटालिएट करने के लिए। उन्होंने एक परसेंट का समय नहीं लगाया, हमास कब का देखेगा वो रुक गया होता, लेकिन उन्होंने कोई बात किसी भी नेशन की नहीं मानी है। तो अगर आप देखेंगे रिटालिएट होने की बात बता रहे हैं, रिटालिएट करने की बात कह रहे हैं, ये कौन कह रहा है? पीएम, पीएम कह रहे हैं, Israel के पीएम कह रहे हैं। ये कोई ऐसा ना समझ लीजिएगा कोई ऐसा नॉर्मल कोई ऑफिशियल आपको आके कोई इंफॉर्मेशन दे रहा है। और ईरान प्रेसिडेंट ने कहा है कि वार्निंग दी है कि मैसिव रिस्पॉन्स देखने मिलेगा सच टू सच एक्शन। तो अगर आप देखेंगे जी सेवन ने अपनी पूरी तरीके से स्ट्रिक्ट सैंक्शंस लगाने की बात कही है ईरान पे, लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब बेंजामिन जी अटैक ना करें। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे पूरी तरीके से एक्शन की तैयारी हो रही है, जो रिसेंट सिग्निफिकेंट अटैक किया गया है Israel पर। अदर हैंड प्रेसिडेंट जो कह रहे हैं वो तो आपको पता ही है, वहाँ के जो ईरान के हैं। अब मैं आपको मल्टीपल जगह पे ऐसा बताता हूँ जहाँ पे क्लैरिटी आ रही है कि Israel हमला करेगा ही करेगा। अब कैसे? Western armies help Israel repel massive drone and missile attack by Iran. Western देखिएगा आर्मी ने बहुत ज़्यादा हेल्प करी है Israel की, और आपको पता है हमेशा कर रहा है फंडिंग के थ्रू, वॉर्स के थ्रू, आर्म्स के through. Why not to do so for Ukraine? अगर आप देखेंगे प्राइम मिनिस्टर आस्क, तो पूरी तरीके से ईयू लीडर ने जब ये कहा कि यहाँ पे आप ये मत करिए, तो बेंजामिन जी ने कर्ट रिप्लाई करा to West on Iran, Israel to make, देखिएगा यहाँ पे लिखा है Israel टू मेक, अगर आप देखेंगे would bring massive and harsh response. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे Israel के प्राइम मिनिस्टर ने ये डिसाइड किया है कि वो अपना ओन स्टैंड लेगा, अपना ओन डिसीजन लेगा। ये उन्होंने किसको कहा है? वेस्टर्न नेशन को, जो कह रहे हैं अवॉइड करिए वॉर को। तो अगर आप देखेंगे Iran president Ebrahim Raisi warn that tiniest invasion by Israel would bring massive harsh response. तो आप समझ सकते हैं ये अपने आप में बड़ी बात है। कर्ट रिप्लाई वेस्टर्न कंट्री के, देखिएगा वेस्टर्न कंट्री को किया है after Iran drone missile attack last week. Benjamin देखिएगा said Wednesday that his country will make its own decision about defend how defend itself. तो अगर आप देखेंगे तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा देखिएगा वाक्य है जिसमें खुद एक प्राइम मिनिस्टर वेस्टर्न नेशन को मीडिया के थ्रू रिस्पॉन्स कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं Israel अगर कोई भी ऐसा काम करता है तो वो पूरे stock market के लिए अच्छी बात नहीं होगी। राम राम।